Hello everyone, welcome to online study point. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम भारत के प्रमुख राज्यों के लोक नृत्य के बारे में डिस्कस करने वाले हैं, जो कि आपके एग्जाम का पार्ट बनते हैं। और यदि हम देखें तो अलग-अलग राज्यों में बहुत सारे लोक नृत्य पाए जाते हैं, लेकिन हमने स्मार्ट स्टडी करनी है तो आज की इस वीडियो में हम, हम उन्हीं लोक नृत्यों के बारे में डिस्कस करने वाले हैं जो कि एग्जाम में बार-बार पूछे जाते हैं और बार-बार रिपीट होते हैं। और यह लोक नृत्य जिस राज्य में पाए जाते हैं, जिस राज्य से रिलेटेड है, उस राज्य के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो अंत तक जरूर देखिएगा और आप इस वीडियो की PDF टेलीग्राम से भी प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा पहला क्वेश्चन, बिहू किस राज्य का लोक नृत्य है? कई बार पूछा जाता है क्वेश्चन। और बिहू लोक नृत्य है असम का। असम की कैपिटल क्या है? दिसपुर। मुख्यमंत्री कौन है? सर्वानंद सोनोवाल। गवर्नर कौन है? जगदीश मुखी। और जगदीश मुखी के पास अभी मिजोरम का भी एडिशनल चार्ज है, कई बार मैंने आप लोगों को बताया है। और असम में क्या स्थित है? काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान। और काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान किस लिए फेमस है? तो यह फेमस है एक सींग वाले गेंडे के लिए, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, झारखंड का लोक नृत्य क्या है? कई बार पूछा जाता है। और झारखंड का लोक नृत्य है छऊ और पाइका, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा ए एंड बी। ये दोनों ही रिलेट करते हैं झारखंड से। झारखंड की कैपिटल क्या है? रांची। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? रघुवर दास। गवर्नर कौन है? द्रौपदी मुर्मू। और यदि हम झारखंड को करंट से रिलेट करें तो अभी झारखंड गवर्नमेंट ने एक योजना लॉन्च की थी किसानों के लिए, और उस योजना का नाम क्या है? एकल खिड़की सुविधा केंद्र। यह योजना है जो कि किसानों के लिए झारखंड गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भांगड़ा किस राज्य का लोक नृत्य है? यह आप सभी को पता होगा। और भांगड़ा लोक नृत्य है पंजाब का। और यदि हम पंजाब को करंट से रिलेट करें तो मैंने आप लोगों को कई बार बताया है कि अभी हाल ही में पंजाब गवर्नमेंट ने डॉल्फिन को अपना राजकीय जलीय जीव घोषित किया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजस्थान के लोक नृत्य का नाम क्या है? तो राजस्थान का लोक नृत्य है घूमर, सुईसिनी और कठपुतली, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। ये तीनों ही लोक नृत्य रिलेटेड है राजस्थान से। राजस्थान की कैपिटल क्या है? जयपुर। और जयपुर को पिंक सिटी भी कहा जाता है और इसे भारत का पेरिस भी कहते हैं। और जयपुर को कुछ समय पहले ही यूनेस्को के द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी शामिल किया गया था, तो ये भी आप याद रखिएगा। और अभी हाल ही में राजस्थान ने ही जन सूचना पोर्टल लॉन्च किया है। जन सूचना पोर्टल किसके द्वारा लॉन्च किया गया है? राजस्थान गवर्नमेंट के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नागालैंड के लोक नृत्य का नाम क्या है? तो नागालैंड के लोक नृत्य का नाम है चोंग। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? नेफ्यू रियो और governor R N Ravi. Nagaland की कैपिटल क्या है? तो कोहिमा है नागालैंड की कैपिटल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा का लोक नृत्य क्या है? तो दोस्तों गोवा का लोक नृत्य है मांडी और इसे आप कैसे याद कर सकते हैं? गोवा मांडवी नदी के किनारे बसा हुआ है और मांडी है गोवा का लोक नृत्य। यहाँ की कैपिटल क्या है? पणजी। और गोवा में स्थित है सलीम अली बर्ड सेंचुरी, ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अरुणाचल प्रदेश के दो प्रमुख लोक नृत्य कौन से हैं? ये दो प्रमुख लोक नृत्य एग्जाम में बार बार पूछे जाते हैं और इनका नाम है युद्ध नृत्य और मुखौटा नृत्य, जो कि संबंधित है अरुणाचल प्रदेश से। अरुणाचल प्रदेश की कैपिटल क्या है? ईटानगर। मुख्यमंत्री कौन है? पेमा खांडू। गवर्नर कौन है? B D Mishra. Next question है, छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध लोक नृत्य कौन सा है? तो छत्तीसगढ़ का प्रसिद्ध लोक नृत्य है पंडवानी और आप लोगों ने पंडवानी लोक गायन शैली के बारे में जरूर सुना होगा और पंडवानी लोक गायन शैली से संबंधित है तीजन बाई और तीजन बाई से रिलेटेड एग्जाम में क्वेश्चन हमेशा ही बनता है। तीजन बाई को इसी वर्ष यानी कि 2019 में पद्म विभूषण से सम्मानित किया गया है और इन्हें 2003 में पद्म भूषण और 1987 में पद्मश्री से भी नवाजा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर प्रदेश के प्रमुख लोक नृत्य कौन से हैं? तो उत्तर प्रदेश में झौरा, चरकुला, रासलीला, नौटंकी, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा उपर्युक्त सभी। चरकुला नृत्य और इसे ही हम कहते हैं ब्रजभूमि, ये रिलेटेड है उत्तर प्रदेश से। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ, जो कि गोमती नदी के किनारे बसा हुआ है। मुख्यमंत्री है योगी आदित्यनाथ, गवर्नर है आनंदीबेन पटेल और उत्तर प्रदेश ने भी हाल ही में 22 करोड़ से अधिक पौधे लगाकर एक वर्ल्ड रिकॉर्ड कायम किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडिशा का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है? और यह है ओडिसी। ओडिसी ओडिशा याद करने में आसानी होगी। और ओडिशा की कैपिटल क्या है? ओडिशा की राजधानी है भुवनेश्वर। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? नवीन पटनायक। गवर्नर है गणेशी लाल। और यहाँ पर स्थित है भीतरकनिका राष्ट्रीय उद्यान, कांगेर घाटी राष्ट्रीय उद्यान और सिमलीपाल राष्ट्रीय उद्यान। इन तीनों राष्ट्रीय उद्यान का नाम आप जरूर याद रखिएगा, एग्जाम का पार्ट बनता है। और लिंगराज मंदिर यह भी ओडिशा में ही स्थित है। पुरी का जगन्नाथ मंदिर और कोणार्क का सूर्य मंदिर, ये सभी स्थित है ओडिशा में।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, डांडिया किस राज्य का लोक नृत्य है? और डांडिया लोक नृत्य है गुजरात का। गुजरात की कैपिटल क्या है? गांधीनगर। और गांधीनगर किसका निर्वाचन क्षेत्र है? यह हमारे प्रेजेंट टाइम के गृह मंत्री अमित शाह जी का निर्वाचन क्षेत्र है। और गांधीनगर से आप लोगों को क्या याद आता है? कुछ समय पहले ही गांधीनगर में विश्व की पहली बैटरी चालित सिटी बस सेवा का आरंभ किया गया है। कहाँ से? गांधीनगर से ही। और विश्व का सबसे बड़ा स्टेडियम यह कहाँ बना है? अहमदाबाद में। और अहमदाबाद ही, अहमदाबाद भी कहाँ स्थित है? गुजरात में ही। और कुछ समय पहले ही यहाँ के मुख्यमंत्री विजय रूपानी ने गुजरात के महिपाल जिले में भारत के पहले डायनासोर पार्क का भी उद्घाटन किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कुचिपुड़ी किस राज्य का लोक नृत्य है? और यह लोक नृत्य है आंध्र प्रदेश का। आंध्र प्रदेश की कैपिटल क्या है? हैदराबाद। प्रस्तावित कैपिटल क्या है? अमरावती। और आंध्र प्रदेश में इसी वर्ष यानी कि जनवरी 2019 में भारत का 25वां उच्च न्यायालय भी खोला गया है। और इसी वर्ष आंध्र प्रदेश में भारत का पहला अक्वा मेगा फूड पार्क का भी उद्घाटन किया गया है। तो ये आप याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भरतनाट्यम किस राज्य का लोक नृत्य है? और यह लोक नृत्य है तमिलनाडु का। तमिलनाडु की कैपिटल क्या है? चेन्नई। और चेन्नई में किसका हेडक्वार्टर है? टीवीएस का। और टीवीएस ने कुछ समय पहले ही भारत की पहली एथेनॉल से चलने वाली बाइक भी लॉन्च की थी। और टीवीएस के ब्रांड एम्बेसडर कौन है? महेंद्र सिंह धोनी। कई बार मैंने आप लोगों को बताया है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश का प्रमुख लोक नृत्य कौन सा है? और यह है छपेली। हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन है? हिमाचल प्रदेश के प्रेजेंट टाइम के मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर और गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। पहले कलराज मिश्र थे, लेकिन अब बन गए हैं बंडारू दत्तात्रेय। और यदि हम हिमाचल प्रदेश को करंट से रिलेट करें तो मैंने आप लोगों को कुछ दिन पहले ही बताया था कि हिमाचल प्रदेश के ही मनाली में भारत का सबसे ऊंचा स्काई साइकिलिंग ट्रैक भी बनाया गया है। कहाँ बनाया गया है? मनाली में। यह भारत का सबसे ऊंचा है, इसलिए याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में लद्दाख के किस लोक नृत्य ने Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है? यह करंट से रिलेटेड है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और इस डांस का नाम क्या है? शोंडोल डांस, जिसने कि अभी हाल ही में Guinness book of world record में अपना नाम दर्ज कराया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में 126 घंटे लगातार डांस करके किसने नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और यह चार महीने पहले का क्वेश्चन है, लेकिन यह नृत्य से रिलेटेड था इसलिए मैंने इसे ऐड किया है। और इनका नाम है वंदना। वंदना बिलोंग करती है नेपाल से और इन्होंने अभी हाल ही में 126 घंटे लगातार डांस करके एक नया वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। पहले यह रिकॉर्ड था हेमलता के नाम, जो कि भारत से हैं, और इन्हीं का रिकॉर्ड तोड़ दिया है अब वंदना ने।
यह नेपाल से बिलोंग करती है, इसलिए नेपाल के बारे में जान लेते हैं। नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। और काठमांडू में किसका हेडक्वार्टर स्थित है? सार्क का। यहाँ के जो प्रधानमंत्री उनका नाम क्या है? के पी शर्मा ओली। और राष्ट्रपति विद्या देवी भंडारी। और यहाँ पर क्या स्थित है? माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट स्थित है नेपाल में, जिसकी हाइट कितनी है? 8848 मीटर। आपको 8848 और 8850 में कंफ्यूज नहीं होना है। प्रेजेंट टाइम में हाइट है 8848 मीटर। नेक्स्ट क्वेश्चन है, महाराष्ट्र के प्रमुख लोक नृत्य कौन कौन से हैं? तो महाराष्ट्र के प्रमुख लोक नृत्य है तमाशा लावनी, जो कि एग्जाम में सबसे ज्यादा बार पूछा जाता है। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या है? मुंबई। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? देवेंद्र कुमार फडणवीस। राज्यपाल कौन है? अभी हाल ही में बने हैं भगत सिंह कोश्यारी। और सेबी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? यानी कि security and exchange board of India, इसका भी मुख्यालय स्थित है मुंबई में ही। और मुंबई को ही भारत का हॉलीवुड भी कहा जाता है। प्रसिद्ध सिद्धि विनायक मंदिर यह भी मुंबई में ही स्थित है, यह आप याद रखिएगा। और बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज और भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर यह है ट्रॉम्बे बॉम्बे में, और यह मुंबई में स्थित है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मणिपुर किस राज्य का लोक नृत्य है? यानी कि मणिपुरी किस राज्य का लोक नृत्य है? जैसे कि नाम से ही स्पष्ट हो रहा है, यह है मणिपुर का। मणिपुर की कैपिटल क्या है? इम्फाल। यहाँ के मुख्यमंत्री कौन है? एन बीरेन सिंह। और गवर्नर कौन है? नजमा हेपतुल्ला। और प्रसिद्ध बॉक्सर छह बार की वर्ल्ड चैंपियन मैरी कॉम यह मणिपुर से ही बिलोंग करती है। और यहाँ पर मणिपुर में ही विश्व का पहला तैरता नेशनल पार्क है, यानी कि first floating park of world, यह मणिपुर में ही स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कर्मा किस राज्य का लोक नृत्य है? और यह लोक नृत्य है मध्य प्रदेश का। यहाँ की जो राजधानी है वह क्या है? भोपाल। मुख्यमंत्री कौन है? कमलनाथ। यहाँ के गवर्नर कौन है? लालजी दास टंडन। और कुछ समय पहले ही मध्य प्रदेश ने गोविंदा को, यानी कि बॉलीवुड अभिनेता गोविंदा को अपने राज्य का ब्रांड एम्बेसडर भी बनाया है, तो ये भी आप याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा लोक नृत्य जम्मू कश्मीर से संबंधित है? और जम्मू कश्मीर से संबंधित है रऊफ। कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, याद रखिएगा। और मैंने आप लोगों को सुआ नहीं बताया, जो सुआ लोक नृत्य है यह छत्तीसगढ़ से रिलेटेड है, यह आप याद रखिएगा। रऊफ यह रिलेटेड है जम्मू कश्मीर से। और जम्मू कश्मीर में कौन कौन से नेशनल पार्क स्थित है?
दचीग्राम नेशनल पार्क और Salim Ali national park. Salim Ali national park स्थित है जम्मू कश्मीर में, जबकि सलीम अली बर्ड सेंचुरी स्थित है गोवा में। तो आप लोगों को कंफ्यूज नहीं होना है। और कुछ समय पहले ही जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 भी हटाया गया है। और यहाँ के प्रेजेंट टाइम के राज्यपाल कौन है? सत्यपाल मलिक। तो इनका नाम भी आप ज़रूर याद रखिएगा। तो दोस्तों यह थे प्रमुख लोक नृत्य, और ये लोक नृत्य जिस राज्य से बिलोंग करते हैं उस राज्य के बारे में एक्स्ट्रा फैक्ट। आई होप ये वीडियो आप लोगों को पसंद आया है। पसंद आया तो अपने स्टडी रिलेटेड ग्रुप में शेयर जरूर करिएगा। और आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर चाहते हैं यह भी बताइएगा। और मैं आपको ये भी बता दूं, जिस डिटेलिंग के साथ आप लोगों को पढ़ाया जाता है सेम उसी डिटेलिंग के साथ 1200 प्लस करंट अफेयर की, यानी कि पिछले एक साल की करंट अफेयर की मास्टर PDF की लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी हुई है। और यह लिंक 30 तारीख 30 सितंबर तक के लिए ओपन है, आप चाहें तो Download कर सकते हैं। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। आज के लिए इतना ही दोस्तों, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।